अस्सलाम वालेकुम, टीकेडी में खुश आमदीद। तो भाई आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग इस फैनटेक के MH83 Omen gaming headphone की। अब ये जो हेडफोन है आपके मोबाइल फ़ोन, PS4 के कंट्रोलर, Xbox के ऊपर यहाँ पे PC के ऊपर बड़े आराम से लग जाता है और इसके अंदर RGB और जो माइक के अंदर नॉइस कैंसलेशन है वो तो मिलती है। और बाकी जहाँ तक बात है इसकी प्राइस की, तो वह तकरीबन कोई 3200 से 3500 के दरमियान में। तो बाकी भी टाइम नहीं वेस्ट करते और आओ करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग को। अब जहाँ तक बात है इसके बॉक्स की, तो इसके ऊपर बनाई हुई है इसकी एक मेन इमेज और नीचे वाली साइड के ऊपर स्पेसिफिकेशन यानी कि RGB 50 millimetre का ड्राइवर और जो माइक की नॉइज़ कैंसलेशन है उसके बारे में बताया हुआ है। तो खैर खोलते हैं इसके डब्बे को और डब्बे के अंदर सबसे पहले मिलती है इसकी मैनुअल, जिसको रिवायतन ठुड्डा कराते हैं। बाकी आता है कि इसके अंदर वारंटी कार्ड, जिससे आप इसकी जो वारंटी वगैरह वो क्लेम कर सकते हो बड़े आराम से। और साथ में आता है इसके अंदर एक स्प्लिटर जो कि बेसिकली यूज़ होगा आपके जो पीसी है उसके अंदर, या फिर आपका लैपटॉप कंपैटिबल है then आप उसके अंदर यूज़ कर सकते हो। और बाकी इसके अंदर बचता है हमारा हेडफोन, तो हेडफोन को निकालते हैं। और सबसे पहले अगर बात करें हेडफोन के डिज़ाइन की, तो भाई इसका जो डिज़ाइन है वो सेम टू सेम हमें ओनिकामा के K10 जैसा मिलता है। अब इसका जो डिज़ाइन है वो तकरीबन तकरीबन आप कह लो 98% उस मॉडल जैसा है। अब उसका रीज़न ये है कि दोनों जो हेडफोन है वो सेम फैक्ट्री के अंदर बनते हैं और किसी कंपनी ने डिज़ाइन को पेटेंट नहीं कराया, तो वो इस वजह से दोनों कंपनीज बड़े आराम से यूज़ कर रही हैं। मगर फैनटेक ने ये सबसे पहले डिज़ाइन इंट्रोड्यूस किया था, तो उस लिहाज से जो मॉडल है वो सुपीरियर है ओनिकामा के उस हेडफोन के ऊपर। वो किस वजह से है वो आगे चल के मैं वीडियो के अंदर बताऊंगा। और बाकी अगर बात करें इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है उसकी, तो भाई प्लास्टिक काफ़ी अच्छी क्वालिटी का यूज़ किया हुआ है। और इसके अंदर अगर बात करें इस, इसके ईयर कप्स की बाहर वाली साइड की, तो उसके अंदर जो हमें स्टील मैश है उसके अंदर मिलती है RGB, जो कि एक ऑटो RGB है, और उसके अंदर हमें एक लोगो मिलता है फैनटेक का। तो ऑल ओवर जो इसका डिज़ाइन है वो मुझे काफ़ी पसंद आया। बाकी अगर बात करें इसके फिजिकल ओवरव्यू की, तो ऑल ओवर डिज़ाइन है वो भी काफ़ी अच्छा बनाया हुआ है, काफ़ी अच्छे अच्छे इसके अंदर कर्व्स हैं। और अगर ऊपर वाली साइड को देखें तो वहाँ पे मिलता है हमें एक डेप्थ के अंदर फैनटेक की ब्रांडिंग के साथ में इसकी जो हेडरेस्ट है उसको बनाया हुआ है। तो ऑल ओवर डिज़ाइन काफ़ी सही है। और अगर इसकी लेफ्ट साइड को देखें तो वहाँ पे एक जो अंदर मूवेबल होने वाला जो माइक्रोफोन है उसको ऐड किया हुआ है, जिसके एंड के ऊपर हमें जो उसकी लाइट है वो मिलती है। अब ये जो लाइट है हमें ओनिकामा के अंदर नहीं मिलती, तो उस लिहाज से अच्छा है इसके अंदर। और अगर इसके माइक की बात करें तो इसके अंदर नॉइज़ कैंसिलेशन मिलती है, जो कि हमें ओनिकामा में नहीं मिलती। तो उस लिहाज से जो ये हेडफोन है वो ज़्यादा अच्छा है और इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो भी उससे बेटर है। और अगर बात करें इसके अंदर वाली साइड की, तो भाई इसके अंदर मिलती है हमें हेडरेस्ट काफ़ी अच्छी, आप कह लो कुशनिंग के साथ में। तो ऑल ओवर जो इसकी हेडरेस्ट है वो भी काफ़ी अच्छी ग्रिप के साथ में आती है, काफ़ी कंफर्टेबल है। और इसके जो ईयर कप्स हैं उसकी भी जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी अच्छी मटेरियल की बनाई हुई है। लेदर टाइप का मटीरियल है जो कि आपको काफ़ी अच्छा ऑल the year जो ओवर the year है वो काफ़ी अच्छी इसकी फिक्सिंग आती है। तो ऑल ओवर जो इसका एक्सपीरियंस है वो काफ़ी सही रहता है। और बाकी अंदर वाली साइड के ऊपर भी जो एक्स्ट्रा मटीरियल है उसको यूज़ किया हुआ है, तो इसकी जो कुशनिंग है वो काफ़ी अच्छी है।
और ओनिकामा से ज़्यादा बेटर है एज़ कम्पेयर टू उस मॉडल के। और बाकी अगर बात करें इसके हेडरेस्ट की तो ये एक्सटेंडेबल है, तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट वगैरह कर सकते हो जिस तरह की आपको फिटिंग चाहिए। तो ऑल ओवर जो हेडफोन है इसकी फिटिंग आप कह लो और जो ऑल ओवर डिज़ाइन है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। बाकी अगर बात करें इसकी साउंड क्वालिटी की तो भाई साउंड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और अच्छी है ओनिकामा से। अब डिज़ाइन सेम है मगर ये ज़्यादा अच्छा है एज़ कम्पेयर टू ओनिकामा का, ये मैं बार बार आप लोगों को बता रहा हूँ। और अगर इसकी साउंड क्वालिटी की बात करें तो इसके अंदर काफ़ी अच्छी बेस और जो साउंड है वो काफ़ी हमें क्लियर मिलता है, तो ऑल ओवर जो इसका एक्सपीरियंस है वो काफ़ी सही रहता है। और अगर बात करें गेमिंग वाली साइड से तो सराउंड साउंड भी काफ़ी सही है, आपको जो गेम के अंदर एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा फील होता है। आपको जो गन फायर है, एनिमी के स्टेप्स वगैरह हैं, या फिर आप कोई और गेम वगैरह खेल रहे हो, आपको जो ऑल ओवर एक्सपीरियंस है वो काफ़ी इसके अंदर सही मिलता है। तो साउंड क्वालिटी भी इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और इसके अंदर फिफ्टी मिलीमीटर के ड्राइवर्स को यूज़ किया हुआ है, तो ऑल ओवर जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी सही रहती है और जो साउंड है वो काफ़ी लाउड है, तो उस लिहाज से जो साउंड क्वालिटी है वो भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। बाकी अगर बात करें इसके माइक की तो मैं उसका डालने लगूँ अभी सैंपल, आप लोग इसकी माइक की क्वालिटी खुद सुनो, देन जो बाकी बात है वो फिर बाद में करते हैं।
One two three hello hello mic check one two three hello hello.
तो ये तो थी इसकी माइक की क्वालिटी। आई होप आपको जो माइक की क्वालिटी है वो भी पसंद आई होगी। और बाकी बात करें इसकी वायर की तो वो मिलती है हमें 1.5 मीटर की, जो कि एक ब्रेडेड केबल है। और इसके अंदर ही हमें मिल जाती है इसका इनलाइन कंट्रोल, जिससे आप इसकी जो वॉल्यूम है उसको कम ज़्यादा कर सकते हो। और साथ में इसका mic म्यूनो mute on off button मिलता है, तो आप इसका माइक भी कंट्रोल कर सकते हो। और आगे वाली साइड के ऊपर इसका हमें एक थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक मिल जाता है, जो कि मोबाइल फ़ोन पी एस फोर के कंट्रोलर स्विच हो गया एक्सबॉक्स के अंदर बड़े आराम से लग जाता है। और बाकी इसके अंदर एक यूएसबी प्लगइन मिलता है, जिससे आप इसकी जो लाइट्स वगैरह हैं वो चला सकते हो। और बाकी इसके अंदर जो इशू है मुझे लाइट्स का ही लगा है, जो कि आर जी बी ऑटो चलती है, तो उसके अंदर अगर हमें कंट्रोल मिलता तो वो ज़्यादा सही रहता, मगर अब प्राइस ही है और उस हिसाब के अंदर फैनटेक वाले भी इतना नहीं देते, तो उस लिहाज से जो हेडफोन है वो काफ़ी सही है। और इसकी प्राइस है तकरीबन बत्तीस सौ से पैंतीस सौ के दरमियान में, तो उस लिहाज से जो हेडफोन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और मेरी तरफ से आप लोगों को रिकमेंडेड है। तो इसका जो बाई लिंक है वो मैं आपको ले दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो उससे जाके आप लोग इसे परचेज़ कर सकते हो। और आई होप आपको जो वीडियो है वो भी पसंद आई होगी। बाकी अगर आप लोगों का कोई और भी क्वेश्चन हो तो भी आप मेरे से कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। तो बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।